अलाम वालेकुम, आज हम Basic Mathematics 1 Dr. Raman Khalil की भूक उसकी XA 7.5 का हम introduction करेंगे, इसमें है हमारे पास series If A1, A2, A3, An with n term of the sequence, then by simply adding the terms of the sequence from a series इसमें कहरा है कि जब हम sequence को add करते हैं, आपसमें उनकों जमा करते हैं, आपसमें उनकों जमा करते हैं, एक series बन जाता है For any sequence, An we have, as an is equal to A1 plus A2 plus A3 plus A4 and so on An तक जा रहे हैं मिरे पास, जो question मिरे पास से plus form के दिया होगा प्लस हों में, इसका आपको, यहां पर हम समझ जाएंगे, खुदबा खुदी कि यह हमारे पास series की बात कर रहे है, sequence की बात नहीं कर रहा If the number of the term in a series is finite, अगर number of term series में finite मतलब करें रहे हैं तो वो finite होते हैं तो में पास series finite कहलाएगी, नहीं तो हमें पता है कि infinite होगी हमारे पास इसका हमारे पास formula हमनों याद करना हुई है, sn is equal to sn is equal to n over 2 to a1 plus n minus 1d, देखो यह formula में पास वो ही नहीं आ गया जो हमने ap का पड़ा था, बस में 2 extra आ रहे है, a1 plus n minus 1d आ गया, बस 2 extra बाकी सारा यह ap वाला formula है, example number 1 है इसकी मेरे पास, if 1 plus 3 plus 5 and so on, find s20 and s30, s20 term नकाल नहीं मैंने, s30 term नकाल नहीं मेरे पास, 1 plus 3 plus 5 so on, इस arithmetic series, we should find the s20 and s30, अब देखो मेरे पास a1 plus d, 4n is equal to 20, मेरे पास a1 आ गया, 1, d मेरे पास देखो common difference आ गया, 3 minus 1, 2 आ गया, 5 minus 3, वो भी 2 आ गया, मेरे पास sn, n over 2, 2 a1 plus n minus 1, d आ गया, s20, n की जगा 20, 20 over 2, 2, 1 plus 20 minus 1, d आ गया, मेरे पास सारा solve किया, 22 plus 38, is equal to 10, 40, और 400 जवाब आ गया, s20 का, s30 का जवाब इसी तरह है, s30 is equal to 30 over 2, 2, 1, s30 का जवाब मेरे पास सी तरह है, s30 is equal to 30 over 2, 2, 1, a1 मेरे पास 1 था, plus 30 minus 1, और difference मेरे पास d आ गया, 2, 15, 2 plus 58, 15, 60 से मुंटिपला किया, 900 आ गया, question number 2 है, मेरे पास, example number, sorry, find the sum of the all integers between 0 and 100, which are not divisible of 5, अब वो कह रहा है, कि आपने 0 और 100 के बीच में सारी numbers का sum नकालना है, integers का, लेकिन शर्च यह है, कि वो 5 से divide नहीं होने चाहिए, वो किसी से भी हो सकें, लेकिन 5 से नहीं हो, हमने यह, उसने condition हमारे उकर लगा दी है, the integers between 0 and 100, which are not divisible by 5, are 1, plus 2, plus 3, plus 4, plus 6, plus 7, plus 8, plus 9, plus 11, so on, 390, इसमें देखो मेरे पास, 1, 2 नहीं, 5 पे divide होता, 2 नहीं, 3 नहीं नहीं, 4 नहीं, 5 नहीं लिखा कहूंग, 5 पे divide होता है, 6 7 8 9 10 divided होता है 5 पर नहीं लिखा 11 12 96 पर नहीं जाता 97 भी नहीं जाता 98 भी नहीं जाता 99 भी नहीं जाता इसमें देखो मेरे पास अब देखो मैंने इनका पेर बनाना है क्योंकि मैं इसको common difference लेकर आज सको क्योंकि हमने formula लगाना है उसके common difference हमें चाहिए D हमें लाजमी चाहिए D के लिए हमें क्या होता है common difference होता है जो सबका same हो अब देखो मैं 4 4 का पेर बनाऊंगा यह 4 का पेर बना मेरे पास अगले 4 का पेर बना मेरे पास अब देखो चार जमा तीन 7, 7 में 2 जमा किesta 9, 9 में 1 जमा किesta 10 आ गया अब देखो amplय फ़ेए नो में आठ owकि यह मेरे पास 17, 17 में 6 जमा किसा 26, sorry 23 जमा में 23 में 27 जमा कीदा सब्थो का नहीं 9 मेरे पास 20 में 6 जम्या मेरे पास 3 आ गया 10 प्रोस 30 प्लस 30 प्रृस 20 तिटा reward a n is equal to a 1 plus n minus 1 d आगे मेरे पास यहाँ पे मैंने n नकाला क्योंकि मेरे पास n नहीं था total numbers नहीं थे मेरे पास n मैंने लाजमी नकालने क्यों कि उसने n नहीं दिया तो उसने मुझे total कहा थे series लिखो आप जिसमें 5 से divide नहीं नहीं दिया अब हमने पहले n नकालना है क्यों क्योंकि हम sn में put कर सकें जब थे n नहीं करेंगे इसके अंदर तो हमारे पास question शुरूरी नहीं होगा formula apply नहीं हो सकेगा proper तरीके से तो मैंने यहाँ पे n नकाला 20 आगे sn is equal to n over 2 2 e 1 plus n minus 1 d आगे s20 put के तो में पास जवाब आगे 4000 question number example number 3 है मेरे पास sum of the series 1, 3, minus 5, 7, 9, minus 11, 13, 15, minus 17, so on to 3 n terms तक मेरे पास जा रही है आप देखो series 1 plus 3, minus 5, plus 7, so on मेरे पास to 3 n terms जा रही है अब मैंने इसको minus 1 plus 5, plus 11, so on जा रही मैंने इनका पेर बनाए है पेर कैसे बनाए है देखा जाए है मेरे पास minus 5, plus 3, plus 4 देखो minus 5 बड़ा है 3 plus 1 आए तो क्या है 4 आए मेरे पास minus 5 plus 4, minus 1 आए इसे दार मेरे पास plus 5 आए फिर मेरे पास plus 11 आएगा और so on अब देखो a1 मेरे पास 1 आगे minus 1 आगे, d is equal to 6 आगे common difference आगे और n is equal to मेरे पास n आगे, अब देखो 3 n terms तक थी मैंने 3 3 का पेर बनाए और 3 मेरे पास काता हूं वोगे केला n terms रह गे मेरे पास s n is equal to n over 2 2 a1 plus n minus 1 d आगे, अब देखो मेरे पास n नहीं है तो मेरे पास n over 2 2 minus 1 plus n minus 1 6 आगे, सारी value solve गी तो n 3 n minus 4 example number 4 है मेरे पास saba saves appear 100 at end of January, January में उसने January के आखर में उसने 100 रुपिया बचा लिया जमा किया and increase her saving 10% monthly 10 रुपिस मत लिया, वो हर महिने अपनी दासर पे, जितने वो पहले जमा करती तो उसे दासर पे जादा जमा करना शुरू करते हैं कि हर महिने how much money he save कितने पैसे जमा कर लेगी या बचा लेगी at the end of December, December के आखर में इस year के, अब देखो a1 मेरे पास 100 आ गया d मेरे पास 10 आ गया, common difference 10 आ रहा है n is equal to 12 आ गया, 12 महिने होते है मेरे पास 10 common difference आ गया a1 उसने 100 दे दिया, s n is equal to मैंने sum करने, n over 2, 2 a1 plus n minus 1 d आ गया, n over 12 over 2, 2 a1 100 सा plus 12 minus 1 d आ गया सारा solve के तो में पास 1860 दिपीस वो बचा लेगी, अब मेरे पास sum of n term of geometric series आ गया, let s n be the sum of n terms, then a n be geometric sequence, then s n so on a1 plus a1 r plus a1 r 2 so on a1 r n minus 1, अब देखो multiply both side में r से किया, r s n a1 r plus a1 r square a1 r cube, so on आगे मेरे पास अब देखो, यहां पे s n minus r s n is equal to मेरे पास, substituting मैंने 2 को 1 से minus किया 2 को 1 से minus किया, तो मेरे पास s n is equal to minus r s n is equal to a1 a1 r n बचा मेरे पाकी सारे खतम होगे अब देखो, s n 1 minus r is equal to a1, 1 minus r whole power n आगे देखो, इसने a1 यहां से common ले लिया, 1 minus r n बचा मेरे पास, यहां से s n common ले लिया, तो मेरे पास 1 minus r बचा अब यह क्या करेगा, 1 over r, इदर ले आएगा s n is equal to a1, 1 minus r n over 1 minus r जब मेरे पास r 1 से छोटा होगा r मेरे पास 1 से छोटा होगा और अगली बात, जब मेरे पास r 1 से बढ़ा होगा तो उसका फार्मूला है s n is equal to a1 r n minus 1 over r minus 1 infinite geometric sequence this equation is considered infinite geometric series a1 plus a1r plus a1r square plus A1r n minus 1, we know that s n is equal to a1 plus a1 plus a1r plus so on a1r n minus 1 s n is equal to a1 1 minus r power n over 1 minus r, when r is equal to 1 when we add infinite many series, a many terms to be series and the sum of infinite geometric series is a definite number then the series is set to be convergent अब देखो if r छोटा है 1 से then r n अप्रोच करता है 0 को और n अप्रोच करता है infinity को then s infinity is equal to मेरे पास a1 1-r जब r छोटा होगा 1 से जब r छोटा होगा 1 से और infinite series होगी तो मेरे पास ये formula लगे example number 5 मेरे पास find the sum of the 5 terms of the series 1 1 over 2 plus 1 over 4 here a1 is equal to 1 r combination over 2 r और मेरे पास n is equal to 1 over n is equal to 5 r उसने गोड़ा 5 term की बात की है यहाँ पे मेरे पास अब देखो formula मेरे पास कौन सा लगेगा अब मैंने common ratio देखो मेरे पास 1 से चोटी आ रही है इसमें मेरे पास formula लगेगा जो ए common ratio 1 से चोटी आ रही है r n है मेरे पास देखो r यहाँ पे मेरे पास n है अब देखो मेरे पास ने यहाँ पे क्या किया कि 1 over 2 और n मेरे पास 5 था तो इसका पास मेरे जवाब आया 1 over 25 और यहाँ पे बुक में मिस्टेक थी 1 over 32 आएगा मेरे पास 1 multiple होगा तो 1 आगे 1 minus 1 over 32 मेरे इससे multiple होगा 32 minus 1 over 32 आगे 31 over 32 over 1 मੇर पास 1 over 2 तो इससे मैने से किया तो मेरे पास 2 minus 1 1 объяс 2 आगे अब मैं क्या को अुगा? तो ऊपर ले जाऊंगा मांकि तो 32 महां नीचे ले आऊंगा तो मेरे पास यह आएगा 31 over 32 multiple here by 2 210 जार होता है GP में है मिरे पास A1 में रपास 3 है R में पास 2 है और N में रपास 10R है क्यों उसने पहले में पास 10 की ही बात किये S10 की बात कर रहे A10 is equal to अब देखो उसने दो बातीं की है आपे A10 नकालो और S10 नकालो A10 नकालो आने के लिए आपका फार्मूला हमें पता है कि GP का A10 is equal to A1 R9 value put की तो में पास 1536 इसका जवाब आया S10 की मैंने value put की S10 is equal to A1 R N minus 1 R minus 1 आ गया S10 is equal to 3 2 to power 10 minus 1 2 minus 1 आया मेरे पास सारा solve की तो में पास 3069 आया अब देखो example number 7 है the sum of the infinite geometric series is 2 and the find the term and first term is 1 find the common ratio इसमें भी देखो बात इसमें ही कर रहे है मेरे पास R नकालने common ratio के पहले बात होगी दूसरी बात इसने infinite geometric series की बात कि उसमें खुद ही बताया इसलिए हम यहां पर formula यह वाला लगाएंगे ठीक है पिशने दो question कर रहे हैं देखो उसमें भी series sound जा रही मेरे पास कुछ बच्चे इसमें confused होते हैं कि उसमें यह वाला formula लगा लेते हैं नहीं वो खुद बताएगा infinite series है फिर आपने यह वाला लगाना है एस infinite मेरे पास 2R है और मेरे पास यहां पर A1 मेरे पास 1 आ गया है एस infinite जो A1 1-R मैंने R नकाल ला है तो मेरे पास 2 A1 की value put की 1-R अब देखो मेरे पास इसको ठागे में इदर ले आए तो मेरे पास यह आएगा 2 1-R multiply के 2-2R आ गया is equal to मेरे पास 1 आ गया अब मैं देखो 2R को इदर ले आओंगा 1 को इदर ले जाओंगा मेरे पास 2R is equal to 2-1 अब देखो मेरे पास यहां पर आए मेरे पास 2R is equal to 1, r is equal to 1 over 2 example number 8 है मेरे पास if y is equal to over 3x plus 4 over 9x square plus 8 over 27x cube so on then show that x is equal to 3y 2 1 plus y over 2 1 plus y since y is equal to मेरे पास 2 over 3x plus 4 over 9x square plus 8 over 27x cube y is equal to infinite की बात कर रहे तो y is equal to मेरे पास formula a1 over 3x आगया और 1 minus 2 over 3x आगया है ठीक है अब देखो मेरे पास y is equal to 2 over 3x over 3 minus 2 over x 2x over 3 आगया lcmdx ने 3 minus 2x over 3 आगया मेरे पास अब देखो y is equal to 2x अब मेरे पास 3 यह 3 खतम हुआ 2x over 3 minus 2x आगया example number 8 है मेरे पास if y is equal to over 3x plus 4 over 9x square plus 8 over 27x cube zone then show that x is equal to 3y over 2 1 plus y तीक है इसमें देखो अब इसमें हमने s infinity वाला formula लगाना है क्यों क्यों क्योंकर पहले हमने दो तीन question करके आए हैं 7 से पहले वाले question उसमें हमें उबता रहे था कि s10 नकालो a10 नकालो यह term नकालो वो term नकालो उसमें हमने दूसरे formula लगाने थी जिसमें हमें infinite sequence वाले नहीं थे क्योंकर हमने कोईनों के term दे रहा था इसमें देखो उसने बीवल हें deposit in a bank in year 2016 इसमें कहा रहा है अब्दल हादी एक बल्का है उसने मेरे उसने bank में 2012 में 8000 जमा करवाया उसने 24000 उसने 2013 में जमा करवाया और 72000 उसने 2049 बैंक में जमा करवाया अब वो कहा है 2000, 2000, 12, 13, 14, 15, देखो, 1, 2, 3, 4, 16, 5, N5 आगे मेरे पास, 5 तम की बात कर रहा है, और मेरे पास, A1, 8000 आगे, अब देखो, हमने इसमें जच करना होता है, कि हमारे पार इसमें कौन सा फार्मल लगे गए, पहली बात इसमें हमने, SN वाला फार्मल लही नकाला है, क्यों सम की ब बाता है, 2016 तक मेरे पास, उसमें ये बात ने की, उसमें बात किया, कि 2016 में वो कितने पैसे जमा करवाए गए, जबके 2012 में इतने करवार है, अगली सार इतने करवार है, अब SN वाला फार्मल लही निकल गया, वो हम नहीं लगा सकते हैं, सेकेंड इसमें बात यह हमारे पास कि हमने जज करना है, कि हमने A1 वाला लगाना है, अब हमने A1 वाला लगाना है, AP वाला लगाना है, कि हमने GP वाला लगाना है, geometric series वाला लगाना है, ठीक है, A, arithmetic series वाला लगाना है, कि मैंने यहां पर geometric series वाला लगाना है, यहां पर दो बात ने आगी, अब देखो, arithmetic series वाला लग सकता था अगर मेरे पास common difference आता हूँ ठीक है common difference सेम होता है arithmetic series वाला लाजमी लगता formula लेकिन यहां पर common difference यहां पर common ratio आ रही है मेरे पास जैसे 83024, 243072, so on ठीक है देखो मेरे पास rr है ठीक है यहां पर arithmetic series वाला formula लगेगा a5 is equal to a1, rn-5, n-1, 8003 के power 4, so on 64 और 8,000 वो पैसे जमा करवाए का 2016 है यहां पर exercise 7.5 का introduction यहां पर 7.5 का introduction खतम होते है अब हम 7.5 exercise करेंगे शुक्रिया अल्हाफिस